I was reincarnated as a seventh prince, so I take my time to level up my magic abilities. के पहले एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। एंड यप, जैसा कि आप लोगों ने मुझे कम्युनिटी पोल में कहा था, मैं एनिमेस के एपिसोड आते ही तुरंत ट्राई करूंगा उसको डालने की। सो एपिसोड के स्टार्ट में यहाँ पे कोई बंदा रो रहा होता है, उसके सामने कुछ हायर एबिलिटी के लोग यहाँ पे कह रहे होते हैं कि ये तो धब्बा है हमारी एबिलिटी पे। वो लोग इस पे हंस रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि एक मैजिक यूजर कैसे हो सकता है। साथ साथ में बहुत ही बड़ा एबिलिटी वाला कोई बंदा इससे कहता है कि चलो कॉमन बंदे अपनी एक मैजिक करके दिखाओ, जिसपे ये बंदा जो रो रहा होता है वो अपनी मैजिक करने की ट्राई करता है, लेकिन उसकी मैजिक इतनी ज्यादा यहाँ पे कमजोर होती है कि वो बहुत ही मुश्किल से उसके तक पहुंच भी पाती है। ये मैजिक जैसे इसे टच करती है वो गायब सी हो जाती है, जिसपे ये बंदा हंसते हुए कहता है तुम इसे मैजिक कहते हो, मैजिक सीखना कोई आम बात नहीं होती, इसके लिए लाइन एज, डेडिकेशन और डिसिप्लिन चाहिए होता है। वो उसके ऊपर एक फायर बॉल का अटैक करते हुए कहता है जो कि तुम्हारे पास नहीं था कभी भी, अच्छा होगा तुम मर जाओ। और बिना कुछ सोचे समझे वो बंदा इसके ऊपर यहाँ पे फायर बॉल का अटैक कर देता है, लेकिन ये इंसान इसके अंदर जलते हुए सोच रहा होता है कि ये मैजिक कितना ज्यादा यहाँ पे अनोखा है और उसे काफी दर्द भी हो रहा है। वो सोच रहा होता है कि काश इस जिंदगी में वो भी इस मैजिक को सीख पाता और वो भी कहीं उनके लेवल पे पहुंच पाता। फिलहाल अगली सीन में हम लोग देखते हैं कि कुछ मेट्स किसी को देख के यहाँ पे खुश हो रहे होते हैं। अपना मेन कैरेक्टर नोटिस करता है कि उसका हाथ बहुत ही छोटा है, लेकिन ये क्या उसके यहाँ पे फिंगर टिप से क्या निकल रहा है। और अगले सीन में वो जो भी यहाँ पे किंगडम होता है उसके उस कैसल से यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा अटैक निकलता है और एक छोटा सा बच्चा सबको यहाँ पे बता रहा होता है कि हमारे किंगडम के सेवन्थ प्रिंस का यहाँ पे जन्म हुआ है। हम यहाँ छोटे से बच्चे को देखते हैं जो कि इस किंगडम का सेवन्थ प्रिंस होता है। अगले सीन में हम लोग को मालूम पड़ता है कि इसका किंगडम बाकी किंगडम से काफी एडवांस है मैजिक में। हम देखते हैं कि यहाँ पे ये दो मेट्स जो होती है वो यहाँ पे उस सेवन्थ प्रिंस को ढूंढ रही होती है जिसका नाम अब लॉयड पड़ चुका है। हम यहाँ पे लॉयड को देखते हैं जो कि यहाँ पे एक स्टैचू के पीछे से खड़े होकर इन दो को देख रहा होता है। अब जैसे ही वहाँ से भागने की ट्राई करता है उसके दो सीनियर्स इसके पास आ जाते हैं और वो यहाँ पे लॉयड को ग्रीट करते हैं। लॉयड कहते हैं कि शांत रहना और उन मेट्स को बिल्कुल भी मत बताना कि मैं यहाँ पे हूँ, जिसपे ये दोनों ही कह रहे थे कि हम समझ गए, लेकिन क्या आप हमारे साथ प्रैक्टिस पे चलोगे शिकार के लिए। इससे पहले वो कुछ भी कह पाते लॉयड वहाँ से खिसक लेता है, जिसपे ये लोग कहते हैं कि ये तो काफी चालाक हो गया है। फिलहाल ये बंदा बताता है कि लॉयड यहाँ पे बहुत ही कम उम्र से जिस टाइम उसे यहाँ पे पिक्चर बुक्स पढ़नी चाहिए थी वो यहाँ पे रीडिंग कर रहा था। तो साथ साथ में ये भी बताता है कि उसके हिसाब से लॉयड यहाँ पे विलियम बॉडेक्स का रीइंकार्नेशन है। फिलहाल हम लोग को लॉयड अब बताता है कि सच में वो सेवन प्रिंस है और उसका नाम लॉयड है और हाँ वो यहाँ पे रीइंकार्नेट हुआ है। वो बताता है अभी तो उसको काफी मैजिक आते हैं, लेकिन जब वो पहली जिंदगी में था तो वो एक कॉमन बंदा था जिसको कोई मैजिक नहीं आता था और वो उसी तरह मारा गया था। अब वो फिर से किसी मेट से यहाँ पे छुप रहा होता है और जैसे ही वो मेट वहाँ चली जाती है लॉयड यहाँ पे लाइब्रेरी की तरफ भागता है। लाइब्रेरी के दरवाजे के आने के बाद वो बताता है लेकिन वो अपनी नई लाइफ से बहुत ज्यादा खुश है क्योंकि इस लाइफ में उसे वो चीजें मिल रही है जो लास्ट लाइफ में नहीं मिली। अब वो लाइब्रेरी में घुसते हुए कहता है क्योंकि यहाँ पे ये खजाना है, मैं यहाँ पे तरह तरह के मैजिक सीख सकता हूँ और अपने आप को और ज्यादा इनहेंस कर सकता हूँ। वो यहाँ पे एक नई मैजिक बुक उठाता ही है, लेकिन पीछे से कोई यहाँ पे आ जाता है। ये भी कोई मेड होती है जो कि कह रही होती है कि अभी आपके प्रैक्टिस का टाइम है ना कि पढ़ने का। इसमें लॉयड कहता है शिल्पा तुमने मुझे पकड़ ही लिया। अगले सीन में हम लोग देख रहे थे कि शिल्पा और लॉयड यहाँ पे स्वॉर्ड फाइट की ट्रेनिंग कर रहे होते हैं। फिलहाल लॉयड यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेक लेके शिल्पा से कहता है कि मैं एक सेवन प्रिंस हूँ और ये नामुमकिन है कि मैं कभी भी इस किंगडम का राजा बन पाऊँ, तो मुझे ट्रेनिंग की क्या जरूरत है। इस पर शिल्पा कहती है लेकिन आप एक रॉयल किंगडम के यहाँ पे रहने वाले हो तो आपको ये सब आना चाहिए और वैसे भी आपके तीन साल के होने के बाद आपकी प्रैक्टिस की जिम्मेदारी मैंने ले ली है और यही मेरे लाइफ का आखिरी मकसद बचा है। लॉयड कह रहा होता है कि अगर मैंने इसको अपनी पावर नहीं दिखाई जाने नहीं देगी और मैं बुक्स रीड नहीं कर पाऊंगा। जिसके बाद वो यहाँ पे इसकी कांटे टक्कर देने लग जाता है। शिल्पा कह रही होती है कि कमाल है, आप एक बार में काफी अच्छा मुकाबला देना सीख रहे हैं।
हैं। मुझे उम्मीद है कि आप बहुत ही जल्दी यहाँ पे चैंपियन भी बन जाएँगे। लॉयड कह रहा होता है कि ऐसी बात नहीं है। वो मन में कहता है कि मुझे थोड़ी सी चीट यूज़ करनी पड़ेगी। वो बता रहा होता है कि वो यहाँ पे अपने कंट्रोल मैजिक का यूज़ कर रहा है, जिसकी वजह से वो यहाँ पे शिल्पा के सारे मूव्स को मिरर कर पा रहा है। वो कह रहा होता है, माफ़ करना, लेकिन मुझे यहाँ पे रीड करने जाना है। वो बता रहा होता है, भले ही वो यहाँ पे शिल्पा के मूव को मिरर कर रहा हो और सेम टू सेम अटैक कर रहा हो, फिर भी उसके यहाँ पे फ़िज़िकल स्ट्रेंथ और स्टेमिना में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। वो कहता है, इसलिए मुझे थोड़ी बहुत चीज़ें और यूज़ करनी पड़ेंगी। अब वो यहाँ पे एक और मैजिक यूज़ करता है, जिसकी वजह से वो स्वॉर्ड काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाती है और साथ साथ में उसकी फ़िज़िकल स्ट्रेंथ भी बढ़ जाती है। अब वो यहाँ पे एक बार में काफ़ी तेज़ी के साथ शिल्पा पे अटैक करता है। अब अगली मूव करते हुए वो यहाँ पे लेविटेशन मैजिक भी यूज़ करता है, जिसकी वजह से वो यहाँ पे कह सकते हैं उड़ रहा था। अब इनके बीच की फाइट कुछ ज़्यादा ही यहाँ पे इंटेंस हो जाती है। लॉयड हमें बता रहा होता है, क्योंकि हम दोनों ही सेम मूव्स कर रहे हैं, मुझे कुछ अलग करना होगा इसे हराने के लिए। और वो यहाँ पे चालाकी से अब टेलीपोर्टेशन मैजिक यूज़ करता है और पीछे आके इस झरने की हेल्प से कूद के शिल्पा पे अटैक करता है। लेकिन ये तो इसको बहुत ही आसानी से डॉज कर लेती है। वो कहती है, मुझे पता है आप यहाँ पे चीट यूज़ कर रहे हो। वो उसे डांटते हुए कहती है, आपकी स्वॉर्ड की लेंथ यहाँ पे बढ़ गई, आपकी फ़िज़िकल स्ट्रेंथ और स्टेमिना भी बढ़ गया और साथ साथ में आप उड़ भी रहे हो। हम देखते हैं यहाँ पे लॉयड को यहाँ पे मार पड़ रखी थी और वो कह रहा था कि मैं तुम्हें कैसे हराऊँगा ऐसे तो। फ़िलहाल शिल्पा कहती है, लेकिन मुझे ये पसंद आया, आप एक बार में दो मैजिक यूज़ कर रहे थे, जो कि बहुत ही ज़्यादा बड़ी बात है। और वो उसे यहाँ पे झुलाते हुए कहती है कि आप तो सच में कमाल हो, लेकिन आपको इतनी जल्दी भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अभी आप बच्चे हो। लॉयड कह रहा होता है अच्छा हो इसे मालूम नहीं पड़ा कि मैं यहाँ पे कंट्रोल मैजिक भी यूज़ कर रहा था, नहीं तो मेरी ऐसी की तैसी हो जाती। अगली सीन में हम लोग देख रहे थे कि यहाँ पे सब लोग बात ले रहे होते हैं, लेकिन पता नहीं क्यों यहाँ पे लॉयड भी होता है। लॉयड कह रहा था कि उसे वहाँ से जाने दिया जाए, लेकिन ये लोग कह रहे होते हैं कि आपको लाइब्रेरी में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे एक डीमन रहता है जो कि एक बुक में कैद है। अब लॉयड बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हुए कहता है, क्या एक डीमन? ये लोग बताते हैं उस डीमन का नाम प्रीमियर था और वो एक बुक में कैद करा गया है ताकि वो कभी वहाँ से बाहर ना निकल सके। शिल्पा कह रही होती है, क्या तुम लोग यहाँ पे ग्रीमियर की बात कर रहे हो? मैंने भी उसके बारे में बहुत सुना है लेकिन कभी देखा नहीं है। वो कह रही होती है, फ़िलहाल तुम लोग लॉयड का डराना बंद करो, और वैसे भी लॉयड ऐसे डरने वाला नहीं है, लेकिन लॉयड यहाँ पे डरने की एक्टिंग करता है, जिसकी वजह से ये सारी मेट्स यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लॉयड की क्यूटनेस को देख के यहाँ पे फ्लैटर हो जाती है। अब ये सब लोग लड़ने लग जाते हैं कि कौन यहाँ पे लॉयड के साथ सोएगा उसे कंफर्ट करने के लिए, लेकिन लॉयड तो वहाँ से खिसक लेता है ये कहते हुए कि यहाँ पे एक एंशिएंट लाइब्रेरी भी है जहाँ पे वो ग्रीमियर भी है। अरे मैं तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे एक्साइटेड हूँ उसको देखने के लिए। अगली से हम लोग यहाँ पे लॉयड को देखते हैं जो कि रात को उस एंशिएंट लाइब्रेरी को ढूँढने निकला था। हम लोग देखते हैं कि उस एंशिएंट लाइब्रेरी के बाहर दो गार्ड्स यहाँ पे पहरा दे रहे होते हैं, लेकिन लॉयड यहाँ पे अपनी ईयर टेक्निक को यूज़ करके इनविजिबल बन जाता है। अब लॉयड वहाँ पे उससे आगे निकल भी जाता है। अब पीछे वो बात कर रहे थे कि हम जब तक यहाँ पे हैं कोई भी अंदर नहीं जा सकता। अगले सीन में हमको एक यहाँ पे ताला दिखाया जाता है और बताया जाता है कि यहाँ पे इलेवन मैजिशियंस ने मिल के इस ताले को बनाया था ताकि वो डीमन यहाँ पे अपने सिल को तोड़ के बाहर ना आ जाए। लेकिन ये क्या, लॉयड अपने एक मूव से ही इस पूरे पूरे ताले को तोड़ देता है। अब वो जैसे ही एंशिएंट लाइब्रेरी के अंदर आता है वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है, लेकिन तभी उनमें से एक बुक यहाँ पे उड़ने लग जाती है और उसमें से एक डीमन बाहर निकल के आता है जो कि कह रहा होता है, तुमने उस ताले को तोड़ कैसे दिया, काफ़ी इंप्रेसिव है। लॉयड कह रहा होता है, एक सेकंड, क्या यही है उस बुक का डीमन जिसके बारे में वो लोग बात कर रहे थे? जिसपे डीमन अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हुए कहता है, तुमने सही समझा, मेरा नाम है ग्रिमियर और मैं बहुत ही पावरफुल हूँ। वो यहाँ पे लॉयड को कॉइन्स दिखाते हुए कहता है, मैं तुम्हें बहुत ढेर सारा सोना दूँगा, बस मुझे यहाँ से निकाल दो। जिसपे लॉयड कहता है, ये क्या है, इसकी क्वालिटी तो बहुत लो है। वो कह रहा होता है, क्या तुमने इसको यहाँ पे मिट्टी से बनाया है, तुम्हारा यहाँ पे क्रिएशन मैजिक बहुत ही कमज़ोर है। ये देख के यहाँ पे ग्रिमियर कह रहा होता है, ये कैसा बच्चा है। ग्रिमियर अब यहाँ पे उसको बाकी चीज़ों का लालच देते हुए कहता है कि मैं तुम्हें और भी चीज़ें दे सकता हूँ, लेकिन लॉयड को उसमें इंटरेस्ट नहीं आता। फिर ग्रिमियर कहता है कि मैं तुम्हें यहाँ पे एंशिएंट मैजिक सिखा सकता हूँ, कैसी लगी डील? अब ये सुन के लॉयड कहता है, क्या सच में?
मैं बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ इसमें। वो यहाँ पे बोलने लग जाता है, क्या तुम मुझे प्लीज़ यहाँ पे एंशिएंट मैजिक दिखाओगे? इस पे यहाँ पे ग्रीमियर हाँ कहता है। लॉयड अपनी मैजिक से ग्रीमियर की सील तोड़ देता है, जिसके बाद यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा धमाका होता है। ग्रीमियर यहाँ पे आज़ाद हो चुका था और वो कह रहा था, मुझे यकीन नहीं हो रहा कि इस बच्चे ने मेरी सील तोड़ दी। फ़िलहाल यहाँ पे उस बच्चे से वो कहता है, तुम्हें एंशिएंट मैजिक देखना है ना तो फिर ये देखो। और वो एक बार में अपना यहाँ पे मैजिक स्पेल चैंट करता है, जो कि एक एंशिएंट मैजिक होता है। वो कह रहा होता है, अब मैं किसको मारने आगे बढ़ू? इस बच्चे की तो कहानी यही खत्म हो गई। लेकिन तभी एक बार में उसके पूरे मैजिक का यहाँ पे चकनाचूर हो जाता है। हम देखते हैं कि लॉयड ने यहाँ पे पूरी एक शील्ड बना रखी थी या फिर कहो एक बैरियर। लॉयड कह रहा होता है, सच में ये एक एंशिएंट मैजिक था, मुझे और दिखाओ। जिसके बाद यहाँ पे ग्रीमियर उसके ऊपर और अटैक्स करता है। वो सोच रहा होता है कि इसकी शील्ड को कुछ हो क्यों नहीं रहा, आखिर ये कैसा बैरियर है। वो सोचता है कहीं ये बच्चा किसी का Reincarnation तो नहीं, नहीं नहीं ये ही हो सकता। और लॉयड कह रहा था तुम्हारे अटैक्स यहाँ पे समझना बहुत ही सिंपल है, इसलिए मैं इसे इजिली डिफेंड कर ले रहा हूँ। अब वो सोच रहा होता है हाँ मुझे इसे टच करने की यहाँ पे काफी ज्यादा मन कर रहा है, हाँ मुझे पता है ये मेरी गंदी आदत है। अब वो उस बैरियर को थोड़ा सा तोड़ता है और उसके मैजिक को अपनी उंगली पे लेके देखता है। वो कह रहा होता है ये तो काफी ज्यादा ब्यूटीफुल है, लेकिन साथ साथ में ये दर्द भी दे रहा है। वो उस मैजिक को हटाता है तो हम लोग देखते हैं कि लॉयड की पूरी पूरी उंगली यहाँ पे पूरी तरह से जल चुकी है। फ़िलहाल वो यहाँ पे ग्रीमियर से कह रहा होता है कि उसे और मैजिक दिखाओ। अब ग्रीमियर यहाँ पे बहुत ज्यादा चिढ़ चुका था और वो कह रहा था अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा। अब वो यहाँ पे शाउटेड इन ब्लैक का एक मैजिक यहाँ पे स्पेल करता है। ये मैजिक भी यहाँ पे चारों तरफ़ से लॉयड के बैरियर को यहाँ पे छेक लेता है, लेकिन लॉयड को कुछ भी नहीं होता। ग्रीमियर कह रहा था कि ये मेरा सबसे पावरफुल अटैक था, तुम्हें कुछ हुआ कैसे नहीं। लॉयड कहता है क्या तुम मेरा अटैक देखना चाहोगे? जिसपे ग्रीमियर यहाँ पे मुँह हिलाते हुए कहता है मुझे नहीं देखना, मैं यहाँ से निकल रहा हूँ। लेकिन जैसे वो बाहर जाने की ट्राई करता है वो देखते हैं कि वहाँ पे भी बैरियर लग रखा है। ग्रीमियर कह रहा होता है कि तुमने ऐसा क्यों करा, क्या तुम्हें पता था कि मैं यहाँ से भागूँगा? जिसपे यहाँ पे लॉयड कहता है ऐसी बात नहीं है, मैंने पूरे पूरे कैसल में यहाँ पे बैरियर्स लगा रखे हैं, क्योंकि एक बार मेरे से पूरा कैसल यहाँ पे बर्बाद हो गया था। और हम लोग देखते हैं कि सच में चारों तरफ़ यहाँ पे बैरियर्स लग रखे होते हैं। अब यहाँ पे ग्रीमियर फिर से कहता है कि ये मेरा सबसे ज्यादा पावरफुल अटैक है, तुम इससे कभी नहीं बच सकते। लेकिन लॉयड कह रहा होता है ये तो काफी सिंपल है, तुम्हें कुछ और ट्राई करना चाहिए। और वो कहता है अब चलो मुझे तुम अपना डिफेंस मैजिक दिखाओ। लॉयड यहाँ पे अपना अटैक करता है जो कि ग्रीमियर देख के पूरी तरह से शॉक हो चुका था। ये अटैक उस पूरे बैरियर के अंदर पूरी तरह से आग लगा देता है। अगले सीन में ग्रीमियर यहाँ पूरी तरह से भून चुका था। वो कह रहा था ये कैसा बच्चा है। लॉयड कह रहा था क्या हुआ, तुम इसे डिफेंड भी नहीं कर पाए, मुझे लगा था तुम इसे बहुत इजीली डिफेंड कर लोगे। फिलहाल अब लॉयड अपनी मैजिक से सारी सारी चीजें उसकी जगह रख रहा था और कुछ सेकंड्स के अंदर ही पूरी लाइब्रेरी यहाँ पे रिस्टोर हो जाती है। ग्रीमियर कहता है ये तो नामुमकिन है, तुमने हर एक चीज वापस कर दी पहले की तरह, जबकि सब कुछ तबाह हो चुका था। फिलहाल लॉयड यहाँ पे मजाक उड़ाते हुए कहता है मैंने तो सुना था कि यहाँ पे डीमंस को मैजिक का कोई भी असर नहीं होता। लॉयड कहता है कि मैं तुम पे और भी ज्यादा पावरफुल मैजिक यूज करूँ जब तक तुम मर नहीं जाते। इस पे ग्रीमियर यहाँ पे घबराते हुए कहता है लॉयड समा आपको ऐसे करने की कोई भी जरूरत नहीं है, मैं आपका सर्वेंट बन जाऊंगा आज से प्लीज। अब लॉयड कहता है क्या सच में, ऐसे मुझे खुशी होगी अगर तुम मेरे सर्वेंट बन जाओ तो। फिलहाल लॉयड कहता है कि तुम अगर इस तरह बाहर घूमोगे तो सब लोग काफी ज्यादा डर जाएंगे, तुम्हें अपना यहाँ पे रूप चेंज करना होगा। जिसके बाद यहाँ पे ग्रीमियर एक छोटे से मॉन्स्टर का रूप ले लेता है। वो कह रहा होता है कि कोई भी यहाँ पे सोच नहीं पाएगा कि मैं एक मॉन्स्टर हूँ, है ना, आप मुझे ग्रीम बुला सकते हो। लॉयड कहता है कि तुम मेरे यहाँ पे पॉकेट में आके छुप जाओ। लेकिन ग्रीमियर तो कुछ और ही सोच रहा था। वो कह रहा था कि मैं इसकी बॉडी से चिपक के इसकी बॉडी पे कंट्रोल कर लूँगा। आखिर ये बच्चा इतना ज़्यादा पावरफुल तो हो ही नहीं सकता ना। लेकिन जैसे ही उसके बॉडी से वो टच करता है, वो देखता है तो उसका माना तो कुछ ज़्यादा यहाँ पे टेंस होता है, जो कि देख के यहाँ पे ग्रीम भी बुरी तरह से हैरान हो जाता है। अब लॉर्ड पूछता है कि तुम्हें क्या हुआ, क्या तुम डर रहे हो? जिसपे ग्रीम कहता है ऐसी बात नहीं है। ग्रीम अंदर ही अंदर सोच रहा होता है अच्छा होगा अगर मैं इसके सामने शांत रहूँ और इसकी बातें मानू, नहीं तो ये मुझे मार भी सकता है। फ़िलहाल लॉयड कहता है कि ये टाइम है इस एंशिएंट लाइब्रेरी को एक्सप्लोर करने का। और गाइस यहीं पे इसका पहला एपिसोड एंड हो जाता है। आप लोग ये एपिसोड कैसा लगा कमेंट से बताना एंड सब्सक्राइब कर दो इसका अगला एपिसोड देखने के लिए। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वॉचिंग वीडियो में। Till then good bye.